नमस्कार विश्वों स्वागत से आपके अपने यूटीब शेनल दा पिसी एम विजिन में प्यारी विश्वों आज की इस वीडियो के माध्यम से मलूग क्लास्ट्विल प्रिटिकल साइंस के 30 महत्मुन MSQ सवालों को डिस्कस करेंगे जो कि आप सभी के बोड़ एक्जाम में आने की परवल संभावना है तो विडियो पे आप लोग अंतक बने रहें और शेनल पे पहली बार आएं तो शेनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा क्योंकि अब इसके बाद आपका CUET के इक्जाम की आपको त्यारी करवाई जाएगी क्योंकि अगर आप 200 बेकों में एंडमिसन करवाना चाहते हैं तो CUET के एक्जाम में आपको बैटना पड़ेगा तो इस एक्जाम के वित्यारी इस चैनल के माध्यम से करवाय जाएगा चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा और यहाँ पर मैं जो आपको 30 कोशन करवा रहा हूँ बहुत ही इंपॉर्टन कोशन है इसे आप लोग क्या केज़े पूरे वीडियो को अंतक देखे और आप लोग 2 इंटू में देखे आने की स्पीट बढ़ा लिजे दो कुना स्पीट में देखे लेकिन वीडियो को पूरा देखे यह ठीक है बहुत ही महतपूर स्वाल है आपका QE की रिविजन जरूरी है इन सवालों का ठीक है तो इसलिए शुरू करते हैं और एका करके सारी कोशन को आपे हम लोग डिस्कस करते वेश चलते हैं तो देखे वैसले पेहला कुशन है कि खारतमर रैज्फ पुंदर-गठन-ष।ण आयो कि अस्थापना किस वर्श की गई तो भारतमर रैज्फ पुंदर-गठन-ष।ण आयो किश अस्थापना यह आपका उनीस सो तेरपन में क्या गया था अगला कुशन क्या है कि इनमें से कौन सा सोवियत संके विगटन का परिणाम नहीं है तो देखे पहला अप्शन है अमेरिका और सोवियत संके विगटन का परिणाम है इसका सुतंतर रैज्व में रैष्ट कुल का जन्म ये भी इसका परिणाम है और सक्ति संत उल्मिल ने बदला यह का विगटन का परिणाम है मैद्खी अभी विगटन का परिणाम नहीं है तो आर्थिक चेतर में भी है और सांस्कृतिक चेतर में भी तो इसको उसन का करेक्ट आयोग ने भारत सरकार के किस संगठन का अस्थान लिया देखें नीटी आयोग से पहले आपका योजना आयोग को चलता था और एक जनवरी 2015 को योजना आयोग को समात करके उसके जगापर भाया तो इसको संगा करेक्ट न हुआ उप्सफन वर्गा योजना योजना योग उसके वादी कि अगला कुछन के बांगला देश किस वर्ष अदाद हुआ तोस जीर आपका उप्सेंस के निए कि चेतर में बड़े कदम उठाने चाहिए यह का कि परताम पंचवर्सी पर जोड़ देना उप्षेंद वर करेक्ट्र मेर्ड रूगा और यह कुन से मोडल पर राधारी था तो हेराट डोमर मोडल पर राधारी था ध्यान रखेगा अगला उप्षन आपका कैए कि फरक्का समझोता किन दो देशों के बिस हस्थां श्तान श्रित हुआ था अनिकी ज पर जाने कई के नाम से चाना जाता है, तो खान अब्दुल गफार खान को आपका सीमान गांधी के नाम से जाना जाता है, अगला कुछन का है, कि यह शुन ने अट्लांटिक चार्टर पर हस्ता ऐसर किया तो आज रिकेगा यह आपका अमिरिका और ब्रिटेन ने क्या था किसने अमेरिका और ब्रिटेन ने क्या था ओप्शन नमर गई इसका करेक्ट अंत्रोगा अगला कुश्चन के है कि पंचसील समझोते पर किस वर्स हास्ताजशक किये गए थे तो पंचसील समझोता आपका 1954 में हुआ था भारत और चीन के बीज ओप्श समझोते पर भारत और पाकिस्तान के समझोते पर हास्ताचर किये थे तो 1965 में जब युद्ध की समाप्ति भारत और पाकिस्तान के बीजना तो उसके बाद आपका तास्कन समझोता हुआ था ओप्शन मरख इसका करेक्टर अंत्रों का तास्कन समझोता अगला कुश्चन के है कि कोई भी रैष्ट अपनी विदेश निती को ध्यान में रखकर बनाता है तो यह आपका अपने रैष् क्यों कि भारत के देखें जो आपका यह थी था ना मतलब परमानु अपरसारसंदी जो परमानु आपका बन गया परमानु संपन देश उसको बोलता ठीक है तुम अपना परमानु हथ्यार रखो और जो नहीं बना पाया हवी तक परमानु वह अपना क्या करो अभी अपना बनेवे मत करो परमानुबम ठीक है मतलब जो बना लिया है ठीक है जो नहीं बनाए उम्मट मनाओ ठीक है तो इस वज़़ेसे भारत में क्या क्या था आपका इस्वा अगला कुछन है कि भारत सरकार दुबारा राजा महराजाओं को दिये जाने वाले विश्यस अधिकार को कहा जाता था तो आद रखेंगा इसे आपका कहा जाता था प्रीवी पर्स कहा जाता था प्रीवी पर्स कहा जाता था अगला कुछन क्या है कि 1962 में किस देशने क्यूब में परमानों मिसाइल ने तेनाद की थी तो आपका सुविय संग ने किया था और इसी को आपका क्यूवा मिसाइल संकट की नाम से जाना जाता है अगला कोशन है कि सिमला समझोता कब हास्ताशर किये यह थी तो सिमला समझोता आपका 1972 में हुआ था तीन जुलाई 1972 को किसके बीच हुआ था तो भारत और पाकिस्तान की बीच अगला कोशन के है कि पर्थम गूट निर्पे सम्मेलन कहा है आउजीत हुआ था तो आपका बेल देखे अगला कुशन आपका क्या दिया गया है देखे तो कमी होती है कि मन्यपूर के उस राजा का नाम बताए जिस ने भारत सरकार के साथ भारतिय संग में वेले के दस्तावेज पर हस्ताचर किये तो यह कौन थे तो आदर के यह आपका महाराजा बोध चंद्र सिंग थे अग्ला कुशन देखे किये है कि प्रिकी के वायूमंडल में मोजूद कौन सी गेस लगातर कम हो रहे है तो यह आपका कौन सी गेस लगातर कम हो रही तो ओजान गेस ठीक है जिसे आपका क्या हो रही प्राब्रेघ्द Will generate अधर आ रही है और यह आपका ख़तम होने के कारण क्या है तो सी एपसी आने की क्लोरो फ्लोरो कारवन अगला कुछिन दिखे कि लिए कौन सी गेस उत्तर दाई है जिम्यवार है तो यह आपका कर्वन डायोकसाइड ऑपसन नमर का इसका कर्याक्ट अंथ्रुगा अगला कुछिन के कि कॉंग्रेस का नांगपूर अधिवेशन क अगला कुछिन का उत्र अधिकारी कौन सा संगठने तो लिंग ओफ नेशन आपका 1920 में बनाया गया था और इसका उत्रा अधिकारी आपका किसे बनाया माना जाता है तो यूए नो को ठीक है उसके आस्थान पर यूए नो आया ऑपसन का इसका कर्याक्ट अंथ्रुगा तो नाम लिखाईएगा बीए बीको में तो बेसी में तो आपको सी यूए टी के एक्जाम में बेटना पड़ेगा तभी आपका एडमिसन हो पाएगा ठीक है तो सी यूए टी के एक्जाम आपको देना पड़ेगा और यह जो सी यूए टी का एक्जाम है इसका त्यारी चैनल क मार्दम से करवाया जाएगा तो चैनल पर आप लोग नहीं हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लिजएगा और यह आपका आज का अंतीम वीडियो था और आप लोगों को बहुत वो धिर्यवाद जो आप लोग अंतीम तक जुड़े रहे हैं ठीक है चलिए आपको आज सब्सक्राइब करें तो चलिए आप लोगों का एक्जाम देजिए बहुत अच्छा एक्जाम जाएगा उमिर्द करते हैं अगर आपके पस्टाइम है अपका पूरी किताब का निच रोट ठीक उसको आप लोग जरूर देख लिएगा तो चलिए मिलते नेक्स वीडियो में तब तक लिए जवारत जोड़ जार।